नमस्कार दोस्तों, sarkari bharti में आपका स्वागत है। दोस्तों आपके लिए गुड न्यूज़ है, बीएचयू की तरफ से एक वैकेंसी आई हुई है। चलिए हम देख लेते हैं वेबसाइट पे। ठीक है, ये है, ये ऑफिशियल वेबसाइट है इनका, और Indian Institute of Technology BHU Varanasi. ठीक है, इनमें वैकेंसी आया हुआ है और ये इसका जो है नोटिफिकेशन का लिंक है जो कि मैं दे दूंगा, I I T B H U A C dot in, इस पर भी आप जाके देख सकते हो। ठीक है, तो इसको फटाफट देख लेते हैं, एक बार रिव्यू कर लेते हैं। सबसे बड़ी, सबसे पहले चीज़ मैं ये बता दूं कि देखिए ये वैकेंसी जो है टेम्परेरी बेस है। ठीक है, बीएचयू की तरफ से भले से निकला है, टेम्परेरी बेस है, ये तीन साल के लिए है, तीन साल के लिए, और एक एक साल में आपको बढ़ा दिया जाएगा आपके परफॉर्मेंस के ऊपर। ठीक है, तीन साल के लिए। बाकी आप अगर इनका और भी चीज़ें होंगी तो एक्सटेंड हो सकता है, तीन साल से भी ज़्यादा हो सकता है। ओके, बट यहाँ पे तीन साल दिया गया है। ओके, अच्छा एक बार देख लेते हैं, ये जो वैकेंसी है एसआरएफ है, यानी पोस्ट जो है वो सीनियर रिसर्च फेलो का है। ठीक है, और ड्यूरेशन तो आपको पता चल गया तीन साल का है, और इसका सैलरी जो है वो पैंतीस हज़ार पर मंथ दिया जाएगा आपको। और इसेंशियल क्वालिफिकेशंस में आपको जो है M Pharm, M S Pharm, M Tech, ठीक है, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए आपके पास। ठीक है, अब ये वाली, ये वाला जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देख लीजिएगा एक बार अच्छे से। और ठीक है, और अच्छी चीज़ ये है कि आपको ना कोई फ़ीस देना है, ना कोई मतलब ऑनलाइन कोई फॉर्म वॉर्म कुछ नहीं करना, डायरेक्ट इनको ईमेल ही करना है। ठीक है, वो चीज़ें आगे देख लेंगे आपको क्या करना है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी एज की लिमिट जो होगी वो बत्तीस ईयर्स तक का होना चाहिए। ठीक है, बत्तीस years on the date of application. ठीक है, तो जो भी रिलैक्सेशन मिलेगा वो एस सी एस टी उसके हिसाब से मिल जाएगा आपको, देख लीजिएगा। बाकी आपको भेजना कैसे है, तो इसी में ये वाला जो लिंक मैं दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इसी के लास्ट में यहाँ पे मैं नीचे दिखा भी देता हूँ। देखिए ये ये फॉर्म है। ठीक है, इस फॉर्म को आप प्रिंट आउट करा लीजिएगा एक बार, प्रिंट आउट करा के, सिंपल सा फॉर्म है, बहुत छोटा सा फॉर्म फिल करके सिग्नेचर करके डेट वोट डाल के आप जो है, और साथ में साथ में आपको क्या करना है मैं आपको दिखा रहा हूँ। साथ में आपको सीवी, अपने अपडेटेड सीवी, यहाँ पे लिखा हुआ है कि interested candidates are requested to send their complete application in the attachment format along with their CV. तो वो जो अटैचमेंट है उसको फिल कर लीजिएगा और साथ में सीवी को, और उसके आ, साथ जो है आप इस ईमेल आईडी पे, ये जो ईमेल आईडी है, इस ईमेल आईडी पे आपको ईमेल करना है। कब तक? एक मार्च तक करनी है। आप देख सकते हो सोलह तारीख है, तो 16 फरवरी है, तो आपको 1 मार्च तक आप जो है 1 मार्च के पहले पहले आप जो है इसको भेज दीजिएगा, ठीक है। जो भी जो भी एलिजिबल कैंडिडेट होंगे अब वो भेज दीजिएगा आप सभी लोग, और वहाँ से जो है आप लोगों को कॉल, इंटरव्यू के लिए कॉल आएगा, ठीक है। एक चीज़ और है कि कोई आपका no T A D will be paid if called for interview, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो होती हैं। कोई असिस्टेंट चाहिए तो आपको इस नंबर पे फो, फ़ोन कर लीजिए। सबसे पहले ये जो ये जो नंबर है, ठीक है, ऑफिशियल नंबर है इनका, ठीक है, इस नंबर पे आप फ़ोन करके सारी जानकारी ले सकते हो, ठीक है। <coughs> अच्छा, और भी कोई चीज़ जो भी देखना है आपको IIT BHU slash position available पे जाके आप ये जितने भी वैकेंसीज आती हैं आप सारी चीज़ें आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये था बी एच यू की तरफ से एस आर एफ की वैकेंसी सीनियर रिसर्च फेलो की। और एक तरह से आप देख सकते हो बी एच यू में जॉब करना मतलब बहुत लोगों का सपना होता है, बट एक चीज़ है कि जितनी भी वैकेंसीज आ रही हैं सारे कॉन्ट्रैक्ट बेस पे ही आ रही हैं मेरे हिसाब से। और अगर आप 3 साल लगातार काम करते हो, अगर इनको अच्छा लगा शायद आपका काम, तो हो सकता है कि आप परमानेंट भी हो जाएं, क्योंकि इनकी ज़रूरत भी, अगर आपको एक्सपीरियंस है इन सब काम को लेके, अगर एक्सपीरियंस हो जाएगा, अच्छे नॉलेज हो जाएंगे, तो आराम से जो है आपका मतलब परमानेंट होने के चांसेस हो सकते हैं। तो फटाफट टाइम वेस्ट ना कीजिए, जो लोग एलिजिबल हैं सारी चीज़ें फटाफट 1 मार्च के पहले ये सारी चीज़ें भेजें, और सबको इंटरव्यू के लिए जो कॉल कॉल जो जाएगी, ठीक है, जो जो चीज़ें जिसका सब कुछ सही होगा, ठीक है, डॉक्यूमेंट में कोई चीज़ें मतलब गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए, सारी चीज़ें सही होनी चाहिए, सब कुछ सही होगा, आप वहाँ से कॉल आएगा, आप डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए जाएँ आप, और देखिए आप लोगों का चांस होगा तो आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस यही तक, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.